UPSC इंटर्विव में अच्छे अंक लाने के लिए अपनाए टॉपर्स के ये अहम टेप्स संग लोग से वायोग UPSC ने सिविल सिवा मोखी परिच्छा का परिडाम जारी कर दिया है इसमें सफल उम्मिद्वार अब इंटर्विव के चरड में सामिल होंगे इंटर्विव इस परिच्छा की सबसे बड़ी चुनोती पूर्ण चरड माना जाता है इसमें प्राप्त अंक उम्मिद्वारों के अंतेम परिडाम को प्रभावित करते हैं आईए इस वीडियो में हम समझते हैं कि पिछले सालों के टॉपर्स द्वारा बताएगे कुछ खास टिप्स जो उम्मिद्वार को इंटर्विव के तयारी में मदद करेंगे डी ए ए ए फ फॉर्म का विसले सड़ करना जरूरी है 9 दिसंबर से UPSC ने विस्तरत आवेदन प्रपत्र DAF भरने की प्रकरिया शुरू कर दी है इंटर्विव के दौरान DAF फॉर्म से कई तरह के सवाल पूछे जाते हैं आप इसमें जो भी जानकारी भर रहे हैं उसका विस्तार से विसले सड़ करें इस DAF फॉर्म में उमिद्वार की सैच्छडिक प्रिष्ट भोमी अनभाव और रूचियों के बारे में जानकारी मांगी जाती है टौपर्स की सला है कि अभिवर्तियों को अपनी रूचियों को समझने और उन्हें सपष्ट करने में सच्छम बनना चाहिए नैतिक तर्क देने की आदत आप विक्सित कर लें UPSC नैतिक तर्क को अध्यधिक महत्त देता है ऐसे में उमिद्वार नैतिक तर्क देने की आदत विक्सित करें इसकी मदद से वे सत्निष्टा और नेक्टिक तिक्ता के आधार पर निरणय लेने के सवालों का जवाब आसानी से दे सकेंगे अगर उम्मिदवार नेतिक तरक के साथ अपने विचारों को पेश करते हैं तो यह दरसाता है कि वे सिविल सेवा को लेकर काफी कंबीर हैं टॉपर्स के मताबिक उम्मिदवार अपने तरकों को आंकडों के साथ जोड़ कर भी पेश कर सकते हैं समाज के विविन पर पेच्छों को समझें एक सिविल सेवक को समाज के विविन पर पेच्छों को समझने की अच्छी समझ होनी चाहिए तब ही वे समाजिक विकास के लिए काम कर सकते हैं ऐसे में उम्मिद्वार समाजिक मुद्धों को लेकर व्यापक समझ विक्सित करें, विविनित द्रश्टिकोडों, सांसकर्थिक विविद्ताओं और छेत्री चिंताओं के बारे में भी विचार करें टॉपर्स की सलाई यह है कि उम्मिद्वार समाजिक प्रपेश को लेकर सामा वेसी एवं समग्र परतिक्रियाय परदान करने के छमता को विक्सित करे और समाजिक मुद्दो पर भी अपनी पहल बनाये रखे वेकल्पिक विसे को अंदेखा बिल्कुल भी नहीं करना है वेकल्पिक विसे मुख्य परिच्छा के साथ-साथ इंटर्विव के चरड़ के लिए महतपूर है इंटर्विय के दौरान कई बार मिदवारों से वेकलपिक विशियों के संबंदित कठिन सवाल पूछे जाते हैं ये जानने की कोजिस की जाती है कि मिदवारों को संबंदित विशय पर कितनी जानकारी है ऐसे में वेकल्पिक विसे की अफधारनाओं को इसपष्ट करें उन्चेत्रों पर ज्यादा ध्यान दें जिन से सवाल पूछे जाने के संभवना ज्यादा रहती है वेकल्पिक विसे को समसमाई घटनाओं से जोर कर जरूर पढ़ें मौक टेस्ट में सामिल जरूर हो क्योंकि उम्मिदवार को इस वक्त ज्यादा से ज्यादा मौक टेस्ट में सामिल होना चाहिए टॉपर्स का कहना है कि इसकी मदद से बोल चाल पहनावा और बोडी लेंग्वेज सुधारने में मदद मिलती है इससे आत्मिस्वास भी बढ़ता है इसके अलावा उमिदवार समय समय पर सिच्चकों से भी मार्ग दरसल लेते रहते हैं तो इंटर्वी की तियारी करते रहिएगा और जल्द से जल्द अपना इंटर्वी पास करिएगा धन्यवाद